नमस्कार दर्टी मेट कुकीं में आपका स्वागत है तो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिल्कुल धाबे स्टाइल पनीर की रेसिपी जो की बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी है ना बहुत धाबी स्टाइल का फेमीर बनाने के लिए सबसे पहले हम कर लेते हैं ग्रेवी के लिए तैयारी इसके लिए मैंने ये तीन प्यास छे साथ कर लिया लहसुन की एक इंच अद्रक काटूरा और तीन टमाटर जिनको मैंने नीचे से क्रॉस में कटिंग कर लिया है ले लिये है अब पहले मैं इन सब चीजों को बॉयल कर लूगी देखिए एक कड़ाई में मैंने पानी डाल लिया है थोड़ा सा और मैं इन सारी चीजों को इसमें बॉयल करने के लिए डाल दूगी और करी 5-6 मिनट इने ढखकर लो टू मेडियम फ्लेम पर बॉयल होने दूगी देखिए दोस्तों करीब 5-6 मिनट हो गया है हमारे सारी चीजों को बॉयल होते वे आप देख सकते हैं कि टमाटर की स्किन भी अच्छे से निकलने लगे और यह सारी चीजों से फॉयल हो गई है अब आप कैस का फ्लेम बंद कर दें और इन सारी चीजों को निकाल देखिए सारी चीजों को निकाल लिया है तमाटर की स्किन निकाल दें और इन्हें थोड़ा ठंड़ी होने के बाद मिक्सी में अच्छे तरह ग्राइंड करके प्यूरी जैसा बना लें हमारी सारी चीजे ठंड़ी हो चुकी है अब इनको मैं थोड़ा सा चाकु से कट करके छोटे पीजिस कर लूँगी और मैं इने मिक्सी में डाल कर ब्लैंड कर लूँगी इस तरीके से कट करके डालने से ही बहत आसानी से ग्राइंड हो जाएंगे देखिए मैंने इसका एक बारिक पेस्ट बना लिया है अब मैंने ले लिया है टोटल 500 ग्राम पनीर 200 ग्राम पनीर को मैंने क्यूप्स में काट लिया है और यह थोड़ा सा पनीर इसमें मैं आधा कब दूट डाल कर इसको मिक्सी में बारिक ग्राइंड कर लूँगी आधा क इंपॉर्टेंट चीज यह मैंने लिया है दो छोटी चम्मझ पनीर मसाला यह रिड्य मशाला है आप चाहेँ तो पनीर का साला अजा अजलेवा 2 चमश ऑलए अब इसमें डाल दें आप एक निव पीपी जीन स्धाइन एक खरी लाची को छोटे तेजадц life नुटा चमश थन्यी पावड़र आदा चमश घनच पावड़र वर एक चोटा चमश का स्बर को*** aptilda कि मिर्ची का पावडर और के पास कामिरी मिर्ची नहों तो आप स के तोछा विदासा पानी डाल दे wr और तेस्टस के लिए अकोर्डिंग नमक के पहले इसमें एक उबाला ने डे देखें हमारी gravy में उभाला घया है अब इसे आप की करिब दो से तीन मिनट पर पकने देज़े अप इसे दक्कर दो से तीन मिनट पिलकुल खिए सिम害 भाला और देखें के देज़ेAC करी कडिए 2-3 मिनट हो गए हमारी gravy को पकते हुए आप देख सकते है हलका हलका वाईल भी सेपरेट होने लगा है अब इस स्टेज पर जो हमने पनीर को ग्राइंड किया था दूद के साथ इसमें वो पेस्ट डाल देते हैं और इसी से में डाल देते हैं एक चम्मचमल आई इससे बहुत ही अच्छा टेक्स्चल जो है हमारी ग्रेवी में आता है और इसे कंटिनी चलाते हुए जब तक उभाल नहीं आ जाता आप इसे पकाएं और एक बार इसमें उभाल आने दे देखिए हमारी ग्रेवी उबनने कर लें और कटे हुए पनीर डाल दें अब मैं डाल एक चम्मच भुनियोग कसूरी में थी यह किसी भी पनीर की सब्जी में डाल दे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और ऊपर से अब इसमें डाल दें आप एक बड़ा चम्मच टोमेटो कैचप का डाल और यह कि मैंने दो हरी मिर्चे नमबाई में कट कर ली है यह कम तीखी वाली मिर्ची है क्योंकि हमने मिर्ची अल्रेडी डाल दी है सब्जी में बस अब आप इसे लेड लगा कर दो तीन मिनट बिलकुल स्म गैस पर और पका ले देखिए कर तीन चार नेट और हो गए है हमारी सब सब्जी को पकते हुए आप देख सकते हैं कि इतने अच्छे सब्जी बनकर तैयार हुई है आप इसे नान पराथा रोंटी किसी के साथ भी खाईए बहुत ही टेस्ट्री लगती है तो अगर आप कोई रेस्पी अच्छी लगी हो प्रीज लाइक और शेर जरूर करें और अ करना ना भूलें तो बनाइए टेस्ट्री सब्जी आज के लिए इतना ही मिलते ही फिरिक नई रेसिपी के साथ धन्यवाद